इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Essita 10 Tablet व्यापक रूप से डिप्रेशन और अन्य मानसिक स्वास्थ्य स्थितियों जैसे चिंता, पैनिक डिसऑर्डर और ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर आदि के इलाज के लिए निर्धारित है। यह एक प्रकार का एंटी डिप्रेसेंट है जिसे सेलेक्टिव सेरोटोनिन रिपटेक इनहिबिटर यानी कि एसएसआरआई के नाम से जाना जाता है। Essita 10 Tablet मूड में सुधार करके और चिंता और तनाव से राहत देकर डिप्रेशन से उबरने में मदद करता है। It can be taken with or without food. इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है। खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यकता होगी, यह आपके लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक मात्रा के आधार पर आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा। डॉक्टर आपको कम खुराक से शुरू कर सकता है और धीरे धीरे इसे बढ़ा सकता है। अपने डॉक्टर से बात किए बिना Dose न बदलें या इसे लेना बंद न करें, चाहे आप अच्छा महसूस कर रहे हों। ऐसा करने से आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है या आपको अप्रिय विड्रॉल लक्षण यानी कि एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदि हो सकते हैं। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को नियमित तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें। अगर आपको सोने में परेशानी हो रही है तो आपका डॉक्टर आपको इसे सुबह लेने की सलाह दे सकता है। आपको बेहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, थकान, ज़्यादा पसीना निकलना, अनिद्रा यानी कि नींद में कठिनाई, सेक्स की इच्छा में कमी, देर से स्खलन और महिलाओं में ऑर्गेज्म हासिल करने में कठिनाई आदि शामिल हैं। यह दवा लेने के बाद कुछ लोगों को नींद आ सकती है। अगर आप अचानक से कोई असामान्य मूड का बिगड़ना या खुद को नुकसान पहुंचाने वाले विचार विकसित करते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर को बता दें। यदि आपको एपिलेप्सी यानी कि सीजर डिसऑर्डर या फिर डायबिटीज, लिवर या किडनी से जुड़ी कोई बीमारी, किसी भी प्रकार की हृदय की समस्या है या आप वर्तमान में माओ इनहिबिटर नामक डिप्रेशन की दवाएं ले रहे हैं तो Essita 10 Tablet लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए। ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं। कृपया अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।